Hello everyone, very very good morning. कैसे हो आप सब? हम सब तो बिल्कुल ठीक हैं और उम्मीद करती हूँ कि आप सब भी बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। आप सभी का आपके अपने चैनल S.K Vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को मेरी प्यार भरी राधे राधे। आप सभी के लिए परमपिता परमात्मा के चरणों में प्रार्थना करती हूँ कि परमात्मा आप सभी को अच्छी सेहत बख्शे, आप सभी की सारी मनोकामनाएँ पूरी हो जाएँ और आप सभी के घरों में ढेर सारी खुशियाँ आएँ। अभी ये सुबह सात बजे का टाइम है, गोविंद को मैंने जगा दिया है और अब मैं गोविंद के स्नान की तैयारी कर रही हूँ। तो सबसे पहले तो देख लेती हूँ कि लाला ने आज ड्रेस कौन सी पहनी है, मुकुट कौन सा धारण करना है, माला, कंगन, बाली वगैरह सब चीज़ें सेलेक्ट करके रखूँगी। और फिर जैसे पूजा की थाल होती है, पानी भरना, पूजा की थाल को मांज धो के रखना, फिर लाला के स्नान का पात्र तैयार करना, तो ये सारी तैयारी करके और फिर मैं लाला को स्नान करवाती हूँ। अभी बीच में दो दिन से वीडियो नहीं बन पाई थी। एक तो मेरी दो दिन से तबीयत ख़राब थी और आप सबको तो पता है कि जब मन खुश नहीं होता ना तो कोई भी काम करने की इच्छा नहीं होती है, बस जैसे तैसे घर के काम निपटाने पड़ते हैं। बट एक अंदर से जो खुशी होती है ना वो नहीं बन पाती, क्योंकि शरीर ठीक ना हो तो फिर काम तो जैसे तैसे ही होता है भाई। तो दो दिन से मेरी तबीयत ख़राब थी, इस वजह से मैंने वीडियो नहीं बनाई थी और आज मैं काफ़ी अच्छा महसूस कर रही हूँ। वैसे तो सुबह पाँच बजे से ही मेरा रूटीन शुरू हो गया था, लेकिन मैंने सुबह पाँच बजे से वीडियो स्टार्ट नहीं की। फिर अभी लाला को जगाने के बाद ही मैंने वीडियो की स्टार्टिंग की है कि चलो जितना अब आगे का रूटीन है वो मैं आप सबके साथ शेयर कर लेती हूँ। तो मैं अभी पूजा की थाल को मांज के रख देती हूँ, जोत होती है वो सब, और एक दो बर्तन होते हैं पानी के, उनको मांज के उनमें ठंडा ताज़ा जल भर लूँगी। फिर लाला के स्नान का पात्र तैयार करूँगी। ये सब मतलब काम करते करते भाई पंद्रह बीस मिनट तो लग जाती हैं, तब तक लाला जो है उठने के बाद थोड़ा सा हल्कापन महसूस करते हैं, बाद में स्नान कराती हूँ। अब ये तो होता नहीं कि लाला को उठाओ और उठाते ही सीधा नहला दो, तो मैं पहले लाला को जगा के उनको थोड़ा सा पानी पिला के बिठा देती हूँ। उसके बाद फिर मैं ये थोड़ी बहुत तैयारी करके और फिर लाला को स्नान कराती हूँ। तो ये लाला के स्नान का पात्र है, इसको तैयार करूँगी। तो पानी में मैंने थोड़ा सा गंगा जल डाल लिया है, इसमें एक तुलसी पत्ता होता है और ये है हल्दी, हल्दी में थोड़ा सा पानी डाल के, और अब हल्दी से मैं इसमें ओम लिखूँगी, श्री राधा लिखूँगी। और वही एक हाथ में मैंने कंगन नहीं पहने हुए हैं। आप सब सब सोचोगे कि एक हाथ में कंगन क्यों नहीं पहने हैं। मेरा हाथ जो है ना जल गया है ये नीचे से, तो चूड़ी कंगन जो भी पहनती हूँ ना वो जले हुए पर लगता है और फिर बहुत ज़्यादा दर्द होता है। तो वो दर्द इतना हो जाता है कि ऐसा नहीं होता है। तो दो तीन दिन पहले जल गया था मेरा हाथ, तो मैंने तीन दिन से अपने कंगन एक हाथ के निकाल के रखे हुए हैं कि ये हाथ मेरा जब थोड़ा सा ठीक हो जाएगा ना तब मैं कंगन पहनूंगी, नहीं तो जैसे ही वो थोड़े से नीचे आते हैं ना कंगन और हाथ पे लगते इतनी जलन होती है ना बहुत ज़्यादा, तो मजबूरी में निकालने पड़े हैं। वैसे तो मैं दोनों हाथों में कंगन वगैरह पहन के रखती हूँ। और ये देखिए अब आप लाला के दर्शन कर लीजिए। आरती हो गई है और भोग लगा दिया था मैंने आरती करने से पहले ही, क्योंकि मेरे लाला को भाई भूख लगती है जल्दी, तो इसीलिए पहले भोग लगा देती हूँ फिर आरती कर देती हूँ। और ये जो लोटे का जल है ये मैं सूर्य भगवान को अर्पित कर दूँगी और फिर लग जाती हूँ अपने बाकी के काम में। तो अभी सासू माँ की रोटी मैंने बना दी है, सासू माँ ने तो खाना खा लिया है और बाकी घर में अभी सबने मना कर दिया कि हमें भूख नहीं है बाद में बनाना, तो मैंने फिर छोड़ दिया, ऐसे ही आटा ढक के रख दिया। और फिर आ गई मैं यहाँ पे तुलसी में मैंने जो लाला के स्नान का जल होता है चरणामृत, कुछ तो हम ले लेते हैं सारे मिलके, फिर जो बचता है उसमें थोड़ा सा पानी और मिला के मैं तुलसी मैया को अर्पित कर देती हूँ। फिर तुलसी मैया पे मंजरी भी बहुत ज़्यादा हो रही थी, तो मैंने सोचा कि चलो आज सोमवार है और ये मंजरी जो है ये हटा देती हूँ, क्योंकि कहते हैं जब तुलसी पर मंजरी होती है ना ज़्यादा तो वो एक वज़न होता है। वज़न तो ये लगा लीजिए भाई, पौधे की जो ज़्यादातर ताकत होती है ना वो बीज को बनाने में और पकाने में चली जाती है, तो इससे तुलसी मैया को दिक्कत होती है। तो मैं ये सारी मंजरी अभी उतार देती हूँ और इसका जैसे या तो इस्तेमाल कर लो, पहले ठाकुर जी को अर्पित कर दो, फिर आप जैसे मर्जी आए चाहो किसी गमले में या कोई आपकी क्यारी हो फूल पौधों की उसमें डाल दो। कुछ तुलसी के पौधे उगाते हैं, कुछ इनकी गल के खाद बन जाती है। बहुत सारे उपयोग होते हैं करने को तो, बट मैं तो जो तुलसी का गमला होता है या दूसरा होता है, जब ये सूख जाते हैं तो इनको मसल के और गमले में डाल देती हूँ। नीचे से कोई एक आध पौधा उगा जाता है और इनकी गल के और खाद लगती है पौधों को, उसका जो है गुण मिलता है। तो अभी तो ये सारी मंजरी हटाऊंगी कैंची की सहायता से, क्योंकि मैंने सुना है कि भाई नाखून से नहीं हटानी चाहिए, नाखून लगती है तो दोष लगता है, पाप लगता है, नाखून से नहीं हटानी चाहिए।
तो मैं एक छोटी सी कैंची होती है, उसकी सहायता से ढूंढ ढूंढ के सारी मंजरी हटा दूँगी। और मंजरी तो देखिए इधर वाला जो पौधा है ना काफ़ी छोटा है, ये फ़र्स्ट नंबर वाला, क्योंकि ये तो अभी थोड़े दिन पहले लगाया था मैंने, हो गया है, एक बित्ते भर का हो गया है ये। तो इस पे भी मंजरी आ गई है, मतलब इतने छोटे पौधे पर भी। और ये दो गमले में तो काफ़ी बड़ी बड़ी तुलसी के पौधे हो गए हैं, तो तीनों पौधे की मंजरी हटाऊँगी। और फिर मशीन भी लगाई हुई है। वैसे तो आज मौसम काफ़ी ख़राब हो गया है, क्योंकि जब सुबह मैंने मशीन लगाई थी ना तब मौसम इतना ख़राब नहीं था, तब तो अच्छा था, नहीं लग रहा था कि बारिश आएगी, धूप भी थी, सब ठीक था उस टाइम पे तो। लेकिन अब जब मैं तुलसी मैया की मंजरी उतार रही हूँ, इस टाइम पे भी हल्की हल्की बूंदाबांदी हो रही है। सात बजे शुरू हो गई थी और मैंने मशीन लगा दी थी छः बजे, लेकिन फिर कपड़े धोने का बीच में टाइम नहीं लगा, मशीन लगा के और फिर मैं लग गई थी, जूस वगैरह बनाया, तीन ग्लास जूस बनाया, फिर बाकी के सब्ज़ी वगैरह बनाई, छोटे मोटे और काम किए। फिर लाला के जगाने का टाइम हो गया, फिर कपड़े धोने का तो टाइम ही नहीं मिला। फिर सोचा कि एक बार में ही लगूँगी और सारे कपड़े एक साथ धो दूँगी। फिर कपड़े धोने जाने ही वाली थी तो तुलसी मैया में जब मैं सींचने आई तो देखा कि काफ़ी सारी मंजरी हो गई हैं। सोमवार का दिन है, क्यों ना मैं इनको हटा देती हूँ, क्योंकि जो काम हो जाता है हो जाता है, और बाई चांस उसको हम आलस में छोड़ देते हैं ना कि चलो अब नहीं कल करेंगे, वो कल पे फिर अगली कल आ जाती है, वो कल ही नहीं आती कभी भी। इसलिए बस कर ले सो काम और भजले सो राम। और मंजरी उठाने के बाद फिर मैं लग गई थी कपड़े धोने में, और कपड़े लगभग मेरे धुल चुके हैं, बस थोड़े से ही बचे हैं। ये वाले तो अब मैं मशीन से निकाल के और इसमें रख देती हूँ टोकरी में, और नीचे वाली टोकरी जो है ना वो धुले हुए कपड़ों की भरी हुई है। वैसे तो मैं ज़्यादातर साथ के साथ यहीं पर बाहर फैला देती हूँ, लेकिन इस टाइम पे हल्की हल्की फुहार गिर रही है तो कपड़े यहाँ सुखाने का कोई फ़ायदा नहीं होगा। फुहार लगेंगी ऊपर से और कपड़े साथ के साथ गिल्ले हो जाएँगे। तो विशाल के पापा जी आए हुए हैं, बाहर चले गए थे सुबह घूमने के लिए, लेकिन इस टाइम पे वो घर पे आए हुए हैं। तो मैंने उनको बोला कि मैं ये कपड़े धो के लाती हूँ, तब तक आप अंदर एक रस्सी लगा दो। जब ज़रूरत नहीं होती ना तब उसको हम खोल देते हैं, और कभी बारिश का मौसम होता है, कपड़े वगैरह धोए रखे होते हैं, तो अंदर फिर वो रस्सी लगा के और फिर हम उस पर कपड़े फैला देते हैं। मशीन में ड्राई करने के बाद पंखे वगैरह चलते रहते हैं, जल्दी सूख जाते हैं, टाइम नहीं लगता है। तो विशाल के पापा जी अंदर रस्सी लगा रहे हैं, तब तक ये थोड़े बहुत कपड़े हैं, इनको पानी में से निकाल के और इनको भी ड्राई करके एक साथ ही अपना अंदर सुखा देंगे। वैसे तो ज़्यादातर धुल चुके हैं, बस ये लास्ट वाले बचे हुए हैं। तो विशाल के पापा जी अभी यहाँ पे आए और बोल रहे हैं कि मैंने रस्सी जो है ना बाँध दी है, एक बार देख लो ठीक बंधी है कि नहीं बंधी है। तो मैंने कहा कि ठीक ही बंधेगी, गलत थोड़ी ना बंधेगी, आप बांधोगे तो।
तो देखिए उन्होंने रस्सी लगा दी है और अब दोनों मिलके कपड़े सुखा देते हैं। तो मैंने उनको कहा कि बार बार ऊपर नीचे चढ़ना उतरना, एक आध कपड़ा आप मुझे पकड़ा दो, कुछ आप टांग दो तो सूख जाएंगे, क्योंकि भाई रोटी भी बनानी है, सबको अब भूख लगाई है। जब सासू माँ के लिए खाना बनाया तब किसी को भूख नहीं थी और अब सबको भूख लग गई है, क्योंकि ये लगभग जो है साढ़े दस पौने ग्यारह बजे का टाइम हो गया सारा काम करते करते। तो तो फिर मैं कई बार जल्दी जल्दी ये कपड़े सुखा देती हूँ। बाकी तो तैयारी सारी हो ही चुकी है, बस फुलके बनाने हैं और साथ के साथ फिर सब खाना खा लेंगे। तो ये सारे कपड़े अभी रस्सियों पर टांग देती हूँ, शाम तक सूख जाएंगे। कुछ तो जैसे जाली में से हवा आएगी आर पार, कुछ भाई पंखे भी चलते रहते हैं तो सूख जाएंगे। गर्मी भी काफ़ी है और बाहर ये है कि एक बार तो बारिश आ जाती है, फिर बंद हो जाती है, फिर लगे कि हाँ बारिश बंद हो गई है, फिर आ जाती है। कुछ अच्छी बारिश भी नहीं हो रही, बस वो कहते हैं ना हल्की हल्की बूंदाबांदी सी वो हो रही है। तो लो भाई दोनों ने मिलजुल के कपड़े भी सुखा दिए हैं। इस तरह की छोटी मोटी हेल्प अगर टाइम पे होते हैं ना तो विशाल के पापा जी मेरी कर देते हैं, अगर भाई घर पे ही ना हो तो बात अलग होती है। और ये देखिए अनुज का काम होता है झाड़ू लगाने का, तो ये झाड़ू लगा देगा और रोटी बनाने के बाद फिर मैं पोछा लगाऊंगी, क्योंकि अब तो भाई रोटी बनाऊंगी, पोछा भी लगाने लगूंगी तो फिर रोटी बनाने में लेट हो जाऊंगी। तो फिर अनुज अपना भी झाड़ू झूड़ू लगाएगा, तब तक मैं रोटी राटी बना लेती हूँ। सुबह का काम मेरा निपट जाएगा, साफ़ सफाई भी हो जाएगी। और यहाँ पे ये एक फोल्डिंग मैंने अलग से डाल दिया है, नीचे वाला गद्दा है। रात को हम सारे एसी चला के और इसी रूम में सो जाते हैं, मैं, अनुज, विशाल, विशाल के पापा जी और हमारे प्यारे से गोविंद, हम पांच जने यहीं पर सो जाते हैं। भाई एसी का दो दो तीन तीन एसी चले, सासू माँ का भी चले, मेरा, अनुज का, तो बिल फिर काफ़ी हो जाता है। तो ऐसे में ना फिर दो में काम चल जाता है, एक सासू माँ का चल जाता है और एक हमारा। और ये टाइम है शाम के पौने पाँच बजे का। कपड़े सारे सूख चुके थे और अब शाम के टाइम पे मैं बनाऊंगी करेले। तो करेले भी बनाने हैं, तो सोचा कि चलो पंद्रह मिनट का काम है, एक बार ये कपड़े समेट देती हूँ। सारे सूख चुके हैं, पूरे घर में कपड़े टंगे हुए हैं, मुझे अच्छा नहीं लगता भाई फैला हुआ काम, उसको समेट दो तो ठीक रहता है। फिर रस्सी को भी खोल दूँगी, क्योंकि रात को फिर एसी चलाने के लिए दरवाज़ा बंद करना पड़ेगा, रस्सी बंधी रहेगी तो दरवाज़ा भी बंद नहीं होगा। तो ये सारे कपड़े सूख चुके थे, प्रेस के मैंने अलग कर दिए हैं, विशाल के पापा जी के कुर्ते पजामे पर ही करूँगी प्रेस, बाकी के सब की तय लगा के और अभी अलमारियों में सेट कर दूँगी। और फिर इसके बाद मैं करेले बनाने की तैयारी करूँगी, क्योंकि करेले की सब्ज़ी बनाने में टाइम थोड़ा ज़्यादा लगता है। बाकी की कोई सब्ज़ी बनानी हो वो तो फटाफट तैयार हो जाती है, लेकिन जब करेले बनाने होते हैं तो उसमें टाइम ज़्यादा लगता है। तो ये है कि पाँच बजे लगूँगी तो टाइम से करेले की सब्ज़ी बन के तैयार हो जाएगी, फिर शाम का खाना, पूजा, आरती सब काम चलता ही रहेगा। तो बहनों, आज की इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ। अगर आप सबको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर कर दीजिए। आज की इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए रूटीन के साथ। तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार, प्यार भरी राधे राधे। आप सब खुश रहिए और अपना अपना ध्यान रखिए।